असलाम अलेकुम दोस्तों वेलकुम करता हूँ मैं आप सब का अपने यूटिव चैनल पर और उमीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाबाने फैरी से होंगे दोस्तों आज हम बात करेंगे फिर वही जो पिछली वीडियो में की थी मरदाना के मजोरी के बारे में तो आप कहेंगे कि यार आज फिर वही वही टॉपिक के ओपर बात तुस्तों ऐसा है कि कुछ लोगों ने कॉमेंट किया कि हमेरी ये दवाईं जो हैं बजार से खरेदने मुश्किल हैं और कई दफ़ा फिर ऐसे भी होता है कि जड़ी बूटियां मिलती नहीं कभी यह नहीं म कि अनको परेशानी हो रही है दिक्त हो रही है वह कह रहे हैं कि हमें कोई ऐसा नुस्खा बताएं रेडिमेड हो कि वही काम करता हो जिससे वीरे बिगाडा होता हो और स्टैमने भी अच्छा होता और अब बोड़ी भी स्ट्रॉंग है जिससे तो दोस्तों इसलिए मैं आप इसमें आपको वैसी दवा रेडिमेड बताने वाला हूं आप कहींसे भी खरीश सकते हैं से किसी भी जहां से आई रुगेज्ट की दवाईया मिलती हैं आपो किसी भी दुकान से खरीश सकते हैं यह और बहुत ही आसानी से में रचाती हैं तो दोस्तों यह हो ड़ा यह आपके दिमाग को भी कुवट बख्षता है और दिल को भी मजबूत करेगा दिल को भी कुवट देगा और आपकी बोड़ी को भी बिल्कु स्ट्रॉंग रखेगा यह और इससे जो वीकनस रहती है आपकी वो बिल्कुल ठीक रहेगी दिमाग के लिए तो बहुत ही को भी ठीक रहती है वीजे को बढ़ाता है अगर शुकुरानों की कमी हो उनको भी पूरी करता है और यह पठ्थों को पूरा मजबूत कर देता है और इससे जो है आपकी मर्दाना ताकत जो है इसे बिल्कुल अच्छी तरह बहाल करता है और एक आपके अंदर एक नया प्रूश्ट पैदा करता है यह बहुत ही बहतरीन चीज है आपने यह कैसे यूज करनी हो वह मैं आपको बता देता हूं गुर्दे और मसाने को यह ताकत देता है और इसके साथ जो दूसरी चीज मिलाने है दोस्तों वह यह है इमसाकीन यहाले देखियो आप का दोस्तों आप ने यूज करनी है कैसे करनी है और इसका फाइदा गया है इसमें यह जो है यह वीरे को गाड़ा करती है जब वीरे गाड़ा होता है तो फिर टाइमिंग की टाइमिंग वू भी बढ़ती है तो कि जितना वीरे गाड़ा होगा उतना ही ज्यादा वह आपके अंदर रुकेगा और इसी से फिर टाइमिंग ज्यादा बढ़ती है तो दोस्तों आपको इसे यूज कैसे करना है वह मैं पता देता हूं इन दोनों को यह माजून है चटनी की तरह होते हैं यह माजून होते है इनको इन दोनों को आपने मिला लेना है मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे पांच ग्राम आपने सुभा को और पांच ग्राम ही शाम को यूज़ करने है पांच ग्राम सुभा को पांच ग्राम शाम को दूद के साथ हलका गरम दूद हो उसके साथ सुभा को खाली पेट लें पांच ग्राम और फिर शाम को खाना खाने से या तो एक घंटा पहले तोर दोसे अमीद करता हूं कि के आपको मेरा वी दियो अच्छा लगा हूँ गया है अकर दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करना आप वो वीडियो देख सकते हैं, अगर आपको वो नुस्खा बनाना अगर आपको आसान लगेगा, आप और उसका हल कर सकते हैं, आपको वो जड़ी बूटियां मिल सकती हैं, तो आप ज्यादा वही उज़ करें, वो ज्यादा रहते हैं, अगर और कम से कम चालीस दिन आपने यूज़ करना है, चाहे अगर आप ये बला करें, और चाहे वो आप दूसरा करें, जो बिनाना है घर में, कम से कम चालीस दिन और अज़ ने तो तीन महीने तक तो अपने यूज़ करना है, तो दोस्तों मिलते हैं फिर कि दूसरी वीडियो में किसी नई इंफिरमेशन के सा Assalamu alaikum